हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग मुझे ढूंढ रहे होंगे और मैं कोने से आ रही हूँ और ये हूँ मैं। Welcome back to your favourite channel Magnet Brains, this is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको क्या मिलता है ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं, एक बार और बता दे रही हूँ, फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सके। कोने से आए, बात समझ गए। वैसे तो सारे लोग पहले ही समझ गए थे कि इस बार मैडम जो है कोने से उचकते हुए आएंगे और मैं आ गई, ठीक है। क्या तुम मुझे ढूंढ रहे थे? ढूंढने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं तो हर जगह मिलती हूँ आपको, ठीक है। सो let's start. आज आपको क्या पढ़ना है? आज आपको पढ़ना है सुपर क्लास टेट्रापोडा, ठीक है। ये क्या है मैम? ये तो एनसीईआरटी में नहीं दिया है। रुको थोड़ा सब्र करो, बता रही हूं मैं, ठीक है। क्लास क्लासिफिकेशन मैंने कौन से लेक्चर में पढ़ाया था वर्टिब्रेटा का, वो आप सर्च करिए, मेरे ख्याल से पाँच छः सात आठ दस बारह लेक्चर पहले होगा, प्लीज उसको सर्च करिए। क्लासिफिकेशन मैंने बताया बहुत बेहतरीन तरीके से, पूरा एक लेक्चर बनाया उसका, ठीक है। तो वो लेक्चर लगा के आइए और फिर मुझे बताइए कि पता है कि नहीं पता। सुपर क्लास टेट्रापोडा पढ़ना है अपने को आज। टेट्रापोडा के अंदर वो सारे जीव आएंगे जिनके पास चार पैर होते हैं, ठीक है। चार पैर किसके पास है? एक तो मेरे पास है, ठीक है, दो हाथ है मेरे और दो पैर है मेरे, तो मेरे पास तो है, तुम्हारे पास भी होंगे। वीडियो देख रहे हो, वेल डेवलप्ड प्राणी हो, ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ते हो, ठीक है। तो टेट्रापोडा के अंदर वो जीव आते हैं जिनके पास चार पैर होते हैं, ठीक। तो आज के बाद जिसके पास भी चार पैर हो उसको सुपर क्लास टेट्रापोडा में दिखेंगे, लिखेंगे अपन लोग, ठीक है। So there are so many species, snake को छोड़ दिए, छोड़ दीजिए, आता है टेट्रापोडा में, but it is a very very special creature. मेंढक है, जो है तो <clears throat> टर्टल है, क्रोकोडाइल्स हैं, लिजर्ड्स है, स्नेक है और बहुत सारी और स्पीशीज हैं, लेपिडोसाइरन है। नाउ टेट्रापोडा का सबसे पहले छोटा सा लिटिल बिटिल थोड़ा सा कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लें बच्चा लोग, ठीक है, ताकि क्या होगा कि आगे जब हम लोग पढ़ेंगे तो हर टेट्रापोड में ये कैरेक्टर तो कॉमन मांगता, ठीक है, हर टेट्रापोड में ये कैरेक्टर कॉमन होगा, ओके। जो एक्स्ट्रा होगा वो उनकी पर्टिकुलर पार्ट में पढ़ेंगे, ओके। सबसे पहले टेट्रापोड कहाँ पाए जाता है, ठीक है, हैबिटाट की बात कर रहे थे हम लोग, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि वो रहता कहाँ पर है बेटा। तो वो कहाँ रहता है? लैंड में रह सकता है और वाटर में रह सकता है। अच्छा, अभी तक आप लोगों ने उंगलियों के बारे में इतना ज़्यादा एक्सटेंसिव मैनर में नहीं पढ़ा, क्योंकि फिशेस के पास भी पैर ही नहीं तो उंगलियां कहाँ, सर पे लेके थोड़ी कोई घूमेगा उंगली। कभी देखी किसी के सर के ऊपर ऐसे पांच उंगलियां लेते हुए घूम रहे हैं? नहीं, उंगलियां जो होती हैं वो अपने हाथ और पैर में होती हैं, और जब हाथ पैर होंगे तो ही उंगलियां होंगी। तो चार पैर वाले जानवरों में पैर होता है और उनमें उंगलियां होती है, जिससे वो किसी को भी एक तमाचा जड़ सके और अपने तमाचे से बच सके, ठीक है। तो ऐसा नहीं है भाई, लिखने पढ़ने में भी काम आता है। मैं बोले मैडम आप बहुत ज़्यादा आतंकवादी टाइप की बातें करती हैं, पर let it be यार, मजे के लिए कुछ भी। So we have two pair pentadactylous. Penta का मतलब होता है पांच, डेक्टाइलस का मतलब होता है उंगलियां। तो we have five five that dactyls और उंगलियां इनटू आवर लिम्स, ठीक है, fingers. Gills are present only in the embryonic stage, ठीक है, गिल्स अब नहीं दिखेंगे आपको। गिल्स जो है वो मछली का कैरेक्टर है। हाँ, ये है कि pharyngeal gill slit is the character of the Chordata, so we have the gill in any stage of our life and mainly in the embryonic stage. We don't have gills in the into the human beings, ठीक है। तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में गिल्स दिखेंगे आपको, that's it. The main respiratory organ in the adults is the lungs, okay. So amphibia have lungs but the poorly developed. Now reptilia have the lungs, aves have the lungs and mammalia have the lungs, ठीक है। एंड एक्सोस्केलेटन बताइए मुझे क्या होता है। तो घने मुलायम काले बाल ये क्या है भैया? ये एक्सोस्केलेटन है। मेरे प्यारे सुंदर नाखून क्या है? ये है एक्सोस्केलेटन। स्किन क्या है? एक्सोस्केलेटन। किसी गाय की सींग क्या है? एक्सोस्केलेटन। किसी नाखून क्या है? एक्सोस्केलेटन। पहले फेदर्स क्या है? एक्सोस्केलेटन, ठीक है। नाउ एंडोस्केलेटन क्या है? हम सबके पास बोन्स है, ठीक है, हम सबके पास बोन्स है। All the tetrapod has the endoskeleton made up of bones, okay. Heart की बात करेंगे तो if we are talking about the amphibians, अगर हम एम्फीबियंस की बात कर रहे हैं तो दो चैम्बर हार्ट है। रेप्टिलिया की बात कर रहे हैं तो three and half and crocodiles में फोर चैम्बर हार्ट है। उसके बाद एव्स और मैमल्स के पास चार चैम्बर हार्ट है, तो पर हार्ट है। एंड uh, इसमें जो है हम लोग डबल सर्कुलेशन शो करते हैं, okay. Now mesonephric metanephric kidney होती है। Amphibians has the mesonephric kidney, other have the metanephric kidney. Mesonephric, metanephric, ठीक है, हो गया, ओके। नाउ जो कहानी में ट्विस्ट है, जो आज आपको पढ़ना है वो क्या है? आज हमको पढ़ना है टेट्रापोडा की classes. So super class Tetrapoda is divided into four four class. Super का मतलब होता है उससे ऊपर, तो क्लास के ऊपर आती सुपर क्लास, ठीक है। तो सुपर क्लास टेट्रापोडा की बच्चा लोग चार क्लासेस होती हैं। पहली होती है amphibia, ठीक है, दूसरी होती है reptiles, Reptilia and Aves and Mammalia, ठीक है। चारों ये पढ़ना है अपने को, तो ये नहीं कि अपन छोड़ देंगे इसको, एक एक क्लास को डील पे लेने वाले हैं, ठीक। शुरू करें, चलो शुरू कर लेते हैं फिर, तुम्हारा मन है तो, नहीं भी है तो क्या करोगे यार, पढ़ना तो पड़ेगा ही। अब कायदे से तो मुझे यहाँ पे कोने पे आना चाहिए था, ठीक, पर क्या करूँ, दो दो बार कैसे कोने से आऊँ, थक जाती हूँ यार, आप पता है शरीर बड़ा है। ओके, तो amphibia के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखिए एक ब्यूटीफुल सा फ्रॉग लगा हुआ है। आ, ऐसा जरूरी नहीं है कि हमेशा जो है कोई भी फ्रॉग, समझते जाना मेरी बात को जो मैं कह रही हूँ, मैं फ्रॉग से ही शुरू करती हूँ थोड़ा सा। देखिए ज़रूरी नहीं है कि हमेशा हर फ्रॉग आपको कलर ही दिखे, ठीक है, कलर्ड ही दिखे। हो सकता है कि कोई फ्रॉग आपको मटमैला कलर का दिखे, हो सकता है कोई ग्रीन कलर का दिखे, हो सकता है आजकल तो येलो कलर के फ्रॉग्स भी बहुत छत्तीसगढ़ में बहुत आ रहे हैं इस समय। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के फ्रॉग्स हो सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि इनकी जो स्किन होती है उनमें पाए जाते हैं क्रोमेटोफोर सेल्स, ठीक है। ये क्रोमेटोफोर सेल्स जो होते हैं वो कलर प्रोड्यूस करते हैं by the process of metachromasis, ठीक है, मेटाक्रोसिस जो भी कहो आप, ठीक है। पर कहानी में ट्विस्ट ये है कि सबसे पहले हम लोग ये जानें कि कैसे एम्फीबियाज का डेवलपमेंट हुआ, क्योंकि जब तक हम ये नहीं जानेंगे तो हम कुछ भी पढ़ते रहें कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए क्या होता है, फिशेस से ही डेवलपमेंट हुआ है किसका, आपके एम्फीबियाज का, ठीक है। क्या हुआ कि फिश जब थोड़ी डेवलप हुई तो उन्होंने अपने फिन्स को छोटे-छोटे पैरों में, पैर लाइक स्ट्रक्चर में डेवलप कर लिया। समझ में आई बात? फिशेस जो हैं जब वो डेवलप होने लगी एम्फीबियाज में तो उन्होंने अपने पैरों को, उन्होंने अपने फिन्स को ऐसे छोटे-छोटे पैरों में डेवलप कर लिया, ठीक है। It is called as lobe, lobes, पैर, लोब्स वाले पैर। और इन मेंबर्स को, इन एनिमल्स को हम लोबोपोडियाज कहते भी हैं। आई बात समझ में? तो जब फिशेस को ये लगा कि वो रिप्रोडक्शन, मतलब वो बाहर निकल, रिप्रोडक्शन नहीं, वो बाहर निकल सकती हैं, तो उन्होंने अपने आप को थोड़ा सा डेवलप कर लिया, ठीक है। डेवलप कैसे कर लिया कि भैया फिन्स को वो छोटे-छोटे ऐसे ऐसे पैरों में डेवलप, ऐसा ऐसा, ठीक है, डेवलप कर लिए, ठीक है। उसके बाद ये पैर जो है, इस इन पैरों के माध्यम से ये जाने लगी लैंड में। समझ गए इतनी बात? इन्हें हम सीलोकैंथ्स भी कहते हैं। Latimeria is the example of lobopods, okay. तो ये लोब फिन्स इनको हम कह सकते हैं, या यहाँ पर इनके पैर होते हैं और यहाँ पर फिन्स लगे होते हैं। तो क्या होता है कि ये पानी में तैर भी सकते हैं और लैंड में चल भी सकते हैं। So they have lobe like पैर and they have fins on the lobes, ठीक है। तो ये चल भी सकते थे और पानी में भी रह सकते थे। तो बाद में ये समझ में आया कि दुनिया जो है रंगीन है भाई, अब बाहर भी मजा आने वाला है, अंदर भी मजा आने वाला है। तो धीरे धीरे ये जो लोब लाइक पैर थे इनके, ये डेवलप्ड पैरों में कन्वर्ट हो गए। जब ये डेवलप्ड पैरों में कन्वर्ट हो गए बच्चों, तो ये लैंड के बाहर, मतलब पानी के बाहर आने लगे। समझ में आई बात? पर इनके साथ प्रॉब्लम पता है क्या है? इनके साथ सीलोकैंथ्स, लेटिमेरिया पहला, आ, मतलब it is the connecting link between the amphibians and fishes, okay. Now आपको पता है सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि ये कुछ भी कर ले, ये कितने भी एडवांस हो जाएं, ये कितने भी हीरो बन लें, पर ये हमेशा लैंड में नहीं रह सकते, इनको पानी में जाना ही पड़ेगा। ये इनकी मजबूरी है। समझ में आई बात? ये इनकी क्या है? मजबूरी है। ये लैंड में कुछ भी कर लें, पार्टी कर लें, डिस्को कर लें, मेंढक वेंढक जो है तो कुछ भी कर लें, पर रिप्रोडक्शन करने के लिए इनको कहाँ जाना पड़ेगा? वाटर पे ही जाना पड़ेगा। क्यों जाना पड़ेगा वाटर पे? अभी मैं पूरी कहानी सुना रही हूँ, बाद में अपन डिटेल में भी बात करेंगे। इनको पानी में काहे के लिए जाना पड़ेगा? Because they don't have copulatory organ. समझ में आई बात? इनके पास कोई कॉपुलेटरी ऑर्गन नहीं होता। They don't have penis like structure to insert into the female and release all the sperm into the female. They don't.
सो, ये क्या कर सकते हैं, ये अपना क्या करेंगे, ये एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करेंगे, ठीक है। ये क्या करेंगे, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करेंगे, स्पर्म निकालेंगे एंड ओवा निकालेंगे। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। तो मैडम ये लैंड में भी तो निकाल सकते हैं, निकालो ना लैंड में, पर अब तुम मेरी बात को ध्यान से समझना, इनका जो अंडा होता है ना वो सनलाइट में ड्राई हो जाता है। अंडा जो होता है वो सनलाइट में ड्राई हो जाता है। अंडे जो है, जो इनके गैमीट्स होते हैं वो सनलाइट में ड्राई हो जाते हैं। जब ड्राई हो जाते हैं तो वो रेत में पास पास नहीं आ पाते। जब पास पास नहीं आएगा तो रिप्रोडक्शन कैसे करोगे? तो इसलिए इनको अपना रिप्रोडक्शन करने के लिए पानी में जाना ही पड़ता है, ताकि जो है आसानी से स्पर्म ओवा के पास आकर फर्टिलाइज कर कर एक फर्टिलाइजर अंडा बना सके। ठीक है, तो आपको समझ में आया कि मछली जो है वो कैसे पानी से बाहर आई। ठीक है, स्टार्ट करें class Amphibia, कोई दिक्कत परेशानी ना। सबसे पहला कि ये होते हैं cold blooded. Okay, now let me explain something that Pisces, Amphibia, Reptilia, ये जो तीनों क्लासेस हैं ये होती हैं कोल्ड ब्लडेड। ये बाहर के अकॉर्डिंग अपना जो टेम्परेचर है वो बदल सकती हैं। बाहर ठंडी तो अंदर गर्म कर लेंगे और अंदर गर्मी तो बाहर ठंडा कर देंगे, मतलब अंदर, बाहर ठंडा तो गर्म, बाहर गर्म तो ठंडा, ये अपने बॉडी का टेम्परेचर बदल सकते हैं। पर एव्स और मेमेलिया जैसे हम लोग बाहर जो है ओला ज्वालामुखी फट जाए, पर हम अपने बॉडी का टेम्परेचर 37, 98.6 तक बना सकते हैं, दैट्स इट। अगर इससे ज्यादा है तो हो सकता है कोरोना हो गया है, ठीक। So they are poikilothermic, ectothermic, cold blooded animal होते हैं, ठीक है। नाउ अच्छा, नेक्स्ट इज हैबिटेट। क्योंकि ये एम्फीबियाज है, इनको हिंदी में क्या कहते हैं, देखिए हिंदी में आपको एक टर्म सुनाती हूँ, जो जल में रहे उसको कहते हैं जलचर, ठीक है। जो थल में रहे, थल मतलब लैंड, उसे कहते हैं थलचर, और जो दोनों में रहे उसे कहते हैं उभयचर, ठीक है। तो ये उभयचर प्राणी होते हैं, अभयचर नहीं। किसी लड़के का नाम अभयचर है तो उसको अभय बोल रहे तो अभयचर बोलना शुरू कर, इट इज उभयचर, ओके। तो ये लैंड और वाटर दोनों में रह सकते हैं, पानी और लैंड में। वाटर में रहना क्यों जरूरी है, क्योंकि रिप्रोडक्शन करना, नहीं तो अंडा ड्राई हो जाएगा। नाउ बॉडी जो है ये हेड ट्रंक टेल में डिवाइड होती है। मेनली इनकी बॉडी में होता है हेड और ट्रंक बच्चों, ठीक है। इनकी बॉडी में हेड ट्रंक टेल तीनों हैं, पर मेन जो सारे मेंबर्स में है amphibia के वो क्या है, हेड और ट्रंक। बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जिनमें टेल नहीं होती, समझे नहीं समझे? तो अगर आप देख रहे हैं frog, they don't have tail, okay. बहुत सारे में पूंछ नहीं होती, सेलेमेंडर वगैरह में पूंछ होती, बाकी सब में पूंछ नहीं होती है। तो इनके में कौन सी कॉमन चीज है कि they have head and they have trunk, but some may have the tail, some may not, ठीक है। तो सब में टेल हो ये जरूरी नहीं है। देखो आगे लिखा भी हुआ है कि फ्रॉग और टोड में टेल नहीं होती, फ्रॉग और टोड में टेल नहीं होती। तो आपको अच्छा ये दिख रहा है फ्रॉग बहुत ही अगली दिखाई दे रहा है। और एक चीज हमेशा याद रखिए कि अगर आप किसी amphibia का स्किन देख रहे हैं, किसी भी amphibia का स्किन देख रहे हैं, सैलामेंडर देख लीजिए, फ्रॉग देख लीजिए, बोफो देख लीजिए, इक्थियोफिस देख लीजिए, टोड देख लीजिए, इन सब का स्किन ना गीला होता है। और जिसका भी स्किन गीला हो ना बच्चों, तो एक चीज याद रखना आप लोग, क्या कि वो स्किन से रेस्पायर कर सकते हैं। और आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छे से पढ़ाया, उसमें मैंने general criteria of the respiratory organ भी बताया था कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म रेस्पायर कर रहा है then the skin should be moist, तो आसानी से ऑक्सीजन डिसॉल्व होकर अंदर की ओर जा सकती है। तो हर amphibia का जो स्किन होता है वो मॉइस्ट होता है। They don't have scales like fishes, इनके पास कोई स्केल नहीं होता। कुछ को छोड़ दीजिए, जैसे इक्थियोफिस होता है उसके इंटरनल स्केल्स होते हैं, पर बाहर आपको दिखाई नहीं देते, बॉडी स्मूथ और म्यूकॉइड होती है। नाउ स्किन देखिए, अगली बात जो मैं बता रही थी वही आई है। देखिए स्किन के, देखिए इस मेंढक को देखिए, I hate amphibians and reptiles, मुझे इस ग्रुप के मेंबर्स इतने अगली लगते हैं कि सोच नहीं सकते आप, ठीक है। सिर्फ ये डायग्राम जब हाथ से बनाओ तो ही सुंदर दिखते हैं। Now so look at the skin of the frog, ये आपको चिकना दिखाई दे रहा है, तो इनकी स्किन में कोई स्केल नहीं होता। Ichthyophis has the internal scales, that's it. Skin इनकी स्मूथ होती है, म्यूकॉइड होती है, सॉफ्ट होती है। बहुत सारे ग्लैंड्स स्किन में प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि कौन-कौन से ग्लैंड्स होते हैं, म्यूकस प्रोड्यूस करने वाले ग्लैंड्स होते हैं जो कि स्किन को गीला, चिपचिपा और लसलसा बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद बूफो की बात करें तो बूफो के स्किन के पास बहुत सारे पॉइजन वाले ग्लैंड होते हैं, ठीक है। बूफो कैसे पहचानते हैं? बूफो का जो पेट होता है बड़ा होता है, पैर जो होते हैं छोटा होता है, और हमेशा ऐसा उसका मुंह रहता है, मुंह, ठीक, हमेशा अगली ऐसा मुंह, ठीक, तो ऐसा लगेगा बहुत आलसी है। तो ऐसे फ्रॉग्स को जो ऐसे दिखते हो, मोटे पैर छोटे मुंह ऐसा, उसको कभी भी टच नहीं करना, ठीक है। तो इनकी जो स्किन होती है मॉइस्ट होती है, स्केललेस होती है, बहुत सारी ग्लैंड्स होती हैं। ग्लैंड्स कैसी होती हैं भैया? म्यूकस हो सकता है, म्यूकस निकालने वाले हो सकते हैं। बहुत सारे फ्रॉग्स में पॉइजन प्रोड्यूस करने वाले ग्लैंड होते हैं, जैसे कि बुफो, ठीक है, ओके, पॉइजनस है। और कलर प्रोड्यूस करने वाले भी सेल्स होते हैं, जो कि मैंने पहले भी बताया, इनको क्रोमेटोफोर्स कहते हैं, मेटाक्रॉसिस मैकेनिज्म से कलर प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। लिम्स की बात करते हैं, क्योंकि ये लैंड और वाटर दोनों में रह सकता है बच्चों, ठीक है। They have ability to live in both land and water, ये तो अपने को पता चल गया कि ये दोनों जगह रह सकता है। नाउ द क्वेश्चन इज कि लिम्ब का काम क्या क्या है भैया? बाहर आओगे लैंड के, पानी में रहोगे तो स्विम करोगे उस लैंड से, लैंड कह रही हूँ लिम्ब से, और अगर आप लैंड पे आए तो चलने के काम आएंगे, सीधी बात है, कोई वही नहीं है इसमें।
नाउ देखिए उंगलियों की बात कर रहे हैं। जो आगे वाले पैर होते हैं बच्चों उसमें चार उंगलियां रहती हैं और पीछे वालों में पांच उंगलियां होती हैं, ठीक। अपने साथ ऐसा नहीं है, अपने में सब में पांच पांच उंगलियां, ओके। इनके में कोई नेल्स नहीं होता। यहाँ पे शायद आपको छोटा मेंढक का पैर दिखाई दे रहा हो। Look at the area, is this area. इनमें किसी भी प्रकार का कोई नाखून नहीं होता कि किसी मेंढक का जो है नेल कटर से नाखून काटने जा रहे हो तो ऐसा नहीं होगा। इनके पास कोई नाखून वाखून नहीं होता, ओके। दे हैव उंगली, आगे वाले पैरों में चार, पीछे वालों पे पांच, पर उंगली नहीं होती। नाउ डाइजेशन की बात करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी किसकी, दांतों की, ठीक, क्योंकि दांत बिना काम नहीं, क्योंकि दांत से ही सब कुछ चबाना है। सबसे पहले इनके पास जो दांत होते हैं वो होते हैं एक्रोडोंट। ये क्या होता है मैडम, ये क्या बोल दिया आपने इतने जल्दी से, समझिए क्या होता है एक्रोडोंट टीथ। डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं पढ़ाना, सोच रहे हैं अगला चैप्टर वही पढ़ा दें आप लोगों को। एक्रोडोंट टीथ क्या होता है ये एक्रोडोंट टीथ? एक्रोडोंट टीथ वो टीथ होते हैं जो सॉकेट से अच्छे से फंसे हुए नहीं रहते, ओके। तो अगर एक घूसा मार देना तो टूट जाए। अब हालांकि हर कोई मेंढक को घूसा मारने नहीं जाता है, पर अगर इनको एक घूसा मार दिया जाए तो इनके दांत टूट सकते हैं। It is called as acrodont teeth. हमारे पास कैसे होते हैं? हमारे पास होते हैं थीकोडॉन्ट टीथ। हमारे दांत सॉकेट से अच्छे तरीके से जुड़े हुए रहते हैं, तो अगर हमें कोई घूसा मार भी दे तो आसानी से टूटते नहीं, हिल सकते हैं पर टूटते नहीं। एक्रोडॉन्ट टीथ ये सॉकेट से इतने अच्छे से जुड़े हुए नहीं रहते, ठीक है। लाइफ में एम्फीबियस के दांत एक से ज़्यादा बार आ सकते हैं और एक से ज़्यादा टाइप के होते हैं, जैसे आपके पास भी incisor, canine, premolar and molar, they also have, ठीक है। अपर एंड लोअर जॉ, क्योंकि बोनी एंडोस्केलेटन है तो ऊपर और नीचे दोनों जॉस होते हैं इनके, ठीक है। तो इनके पास जॉस हैं, दांत भी हैं, एक्रोडोंट हैं, प्लूरोडोंट है, होमोडोंट, कभी कभी बहुत सारे एम्फीबियंस ऐसे जिनके दांत एक जैसे भी होते हैं और जीवन में कई बार आ भी सकते हैं, पॉलीफायोडोंट। एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है, ठीक है, समझिएगा बात को, ध्यान से फोकस करने वाला पॉइंट है कि इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है ना बच्चों, वो कंप्लीट होता है। थोड़ा मैं पानी पी लूँ तो फिर इनके एलिमेंट्री कैनाल में जो है, तो मेरी एलिमेंट्री कैनाल में पानी जाएगा तभी तो मैं पढ़ा पाऊंगी। सो इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है बच्चों वो कंप्लीट होता है। अब जो नया बच्चा जुड़ा हुआ हुआ होगा उसको सबको पता है ना कि एलिमेंट्री कैनाल क्या होता है। थोड़ा पानी पी लूँ क्या मैं? हाँ, तो एलिमेंट्री कैनाल मतलब फूड पाइप, तो पूरा कंप्लीट है। हम्म, एक टर्म यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आपको दिखाई दे रहा हो, लुक एट दिस। कहाँ पढ़ा हम लोगों ने? हम लोगों ने शायद कॉन्ड्रिक्थाइस में पढ़ा है, ऐसी फिशेस जिसमें हड्डियां नहीं होती, शायद उसमें हम लोगों ने पढ़ा है। क्लोएका क्या होता है देखिए, हूँ क्या होता है क्लोएका? हाँ, बता बता के जो है तो हमारा आधा किलो वजन कम हो गया होगा, फिर भी आधे से अधिक लोग फिर भूल गए होंगे। व्हाट इज द क्लोएका? क्या होता है ये क्लोएका? आपकी बॉडी में पाए जाने वाली वो ओपनिंग है प्यारे मेरे बच्चों, जिसमें डाइजेस्टिव सिस्टम और आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम खुलता है, क्योंकि इन सब के लिए ओपनिंग के लिए कोई सेपरेट ओपनिंग नहीं है बेचारे लोगों के पास। फिर से सुनो, क्लोएका बॉडी में पाए जाने वाली वो ओपनिंग होती है जिसमें बॉडी के तीन सिस्टम खुलते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम, एक्सक्रीटरी सिस्टम और reproductive system, because they don't have separate opening for these three system. ठीक, तो इनकी एलिमेंट्री कैनाल कैसी है? कंप्लीट है। They have mouth but they don't have anus because they have cloaca for the opening of three system, which is the digestive, uh, which is the digestive, urinary bladder, which is a part of excretory system, and genital duct, which is a part of reproductive system. आगे बढ़े तो बढ़िया ऐसा है कि दांत है इनके पास, तो अगर ये किसी भी चीज को खाते हैं तो ये जो है तो चबा सकते हैं, they have tongue to. ठीक है, रेस्पिरेटरी, अच्छा डाइजेस्टिव सिस्टम देखिए यहाँ पे दिया भी होगा, दे हैव ईसोफेगस। ठीक है, वी हैव ईसोफेगस। अच्छा, फ्रॉग जो है वो जो है नीट में आता है, तो मॉर्फोलॉजी ऑफ एनिमल में भी आपके स्कूल में नहीं आएगा फ्रॉग, पर मॉर्फोलॉजी ऑफ एनिमल में आता है, और मैं मार मार के जो है अगर नहीं भी पढ़ोगे तो भी पढ़ाऊंगी। ठीक है, तो इनके पास पेंक्रियाज है जो अपने पास भी होता है, they have liver, look at the liver, gall bladder भी होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन भी होता है, स्टमक भी होता है, स्प्लीन भी होता है, colon rectum which is a part of large intestine and cloaca. Digestive system में एक और पॉइंट जो मुझे आपने बताना था वो था they have renal portal system. ठीक है, so they have renal portal system. अच्छा, एक चीज हमेशा याद रखो, रिनल पोर्टल सिस्टम ना ह्यूमन बींग्स में नहीं पाया जाता। ठीक है, रिनल पोर्टल सिस्टम जो है वो पाइसिस में भी पाया जाता है, ठीक है, एंड that uh, इसमें भी पाया जाता है, आपके एम्फीबियंस में भी, किसी किसी रेप्टाइल्स में भी पाया जाता है जिनके में फोर चैम्बर हार्ट नहीं होता। ठीक है, तो renal portal system is the system of kidney. ठीक है, renal portal system is the system of kidney. अब जिनके में भी हमेशा ये बात अपने दिमाग में घुसा लियो अच्छे से, एकदम घुसा लो। ठीक, क्या घुसा लो कि जिनके पास भी फोर चैम्बर हार्ट होता है ना, उनके पास रिनल पोर्टल सिस्टम नहीं होता। फिर से बोलूं क्या, जिनके पास भी चार चैम्बर वाला हार्ट होता है ना, हृदय, ठीक है, तो उनके पास रिनल पोर्टल सिस्टम नको नहीं होती। पर जिनके पास चार चैम्बर हार्ट होता है उनके पास रीनल पोर्टल सिस्टम भी होता है। So frog and amphibians have the renal portal system, ठीक है। अब रीनल पोर्टल सिस्टम क्या है? डाइजेस्टिव सिस्टम में पोर्टल सिस्टम का लेक्चर लगा के आइए, ठीक। Now digestive system, excretory system बोल रही हूँ मैं, नॉट डाइजेस्टिव तो पढ़ाने वाली हूँ भी। नाउ रेस्पिरेशन की बात करते हैं। रेस्पिरेशन इनका बहुत डाइवर्स है बच्चों, रेस्पिरेशन इनका बहुत डाइवर्स है। कैसे डाइवर्स है वो समझें। इनके पास ना गिल्स होता है, पर गिल्स जो है वो ज़्यादातर एम्ब्रियोनिक स्टेज में, मतलब मैं बताऊं गिल्स जो होता है वो ज़्यादातर लार्वल स्टेज पे पाया जाता है, ठीक। दे हैव स्किन, ठीक है। बहुत सारे जो फ्रॉग्स रहते हैं, बहुत सारे जो एम्फीबियाज रहते हैं, उनके पास ना दो मेथड होता है। क्या होता है? एक होता है इनके पास हाइबरनेशन, ठीक है, they show the hibernation and they show the aestivation, ठीक, ओके। तो कोई भी जो आपका Amphibia रहता है वो ये दो मैकेनिज्म शो कर सकता है। कैसे? ये क्या करते हैं कि पानी के अंदर चले जाते हैं, पानी के अंदर चले जाते हैं और छोटे पानी के अंदर रेत वेत तो रहती है, तो वहां पे छोटा सा गड्ढा खोद कर वहां सो जाते हैं, आराम से रेस्टिंग पीरियड पे चले जाते हैं। तो इन्हें कहते हैं हाइबरनेशन। तो अगर ठंडी में सोया तो हाइबरनेशन और गर्मी में सोया तो एस्टिवेशन, ठीक ठीक ठीक। तो इनके अंदर ये प्रॉपर्टी होती है कि ये हाइबरनेशन या एस्टिवेशन में जा सकते हैं। अब वहां जाओगे तो क्या करोगे? तो वहां जाएंगे तो करेंगे ये कि अपन स्किन से रेस्पायर करेंगे। किससे रेस्पायर करेंगे? स्किन से रेस्पायर करेंगे। डन। अच्छा, दूसरी बात ये है कि they they have lungs but not so much developed. तो ये जब स्लीपिंग स्टेज पे जाते हैं तो वो स्किन से रेस्पायर करते हैं। किससे रेस्पायर करते हैं? स्किन से रेस्पायर करते हैं, ठीक है। पानी से बाहर आते हैं, पानी से बाहर आते हैं तो किससे रेस्पायर करेंगे? पानी से बाहर आएंगे तो भी स्किन से रेस्पायर करेंगे, और अगर लंग्स है तो लंग्स से रेस्पायर करेंगे, ठीक है। तो इनके में बॉडी में जो स्किन होती है, ठीक है, वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। और मुझे आप लोग बताइए कि स्किन से रेस्पिरेशन वाले मैकेनिज्म को क्या कहते हैं, मैं नहीं बताऊंगी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए इसको क्या कहते हैं। और इनका एक रेस्पिरेशन होता है बकोफेरेंजियल कैविटी। लैंड में जब ये रहते हैं मेंढक, mainly it is found into the मेंढक, बकोफेरेंजियल कैविटी। अगर आपने कोई मेंढक देखा होगा तो वो ऐसे करता है, टर टर करता है कि नहीं करता है? कैसे करता है बताइए मुझे। तो उसका ये जो कैविटी होता है ना, इसको अपन कहते हैं मेरे बच्चों बकोफेरेंजियल कैविटी। क्या कहते हैं? बकोफेरेंजियल कैविटी, सही है। बकोफेरेंजियल, अब ये भी मैं पढ़ा चुकी हूँ। कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सब जो पढ़ा रहे हैं सिस्टम, ये हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, पर क्या करें, आदत से मजबूर हैं, पढ़ाना ही पड़ता है बार बार। तो ये जो कैविटी होती है, it is called as buccopharyngeal cavity. They it is richly supplied by the blood vessel. So oxygen जो यहाँ पर टर करता है तो ऑक्सीजन भर लिया, सारा ऑक्सीजन जो है वो कहाँ पर आ गया भैया? ब्लड पे चला गया, और ब्लड से उस कैविटी में वापस से कार्बन डाइऑक्साइड आ गया जो कि बाहर चला गया, ठीक। तो बकोफेरेंजियल कैविटी लंग्स, स्किन और गिल्स, इनके रेस्पिरेटरी ऑर्गन होते हैं।
तो कोई टेंशन भी नहीं है, ठीक है। So they have gills, respiratory gills भी हैं, स्किन भी है, पर मेनली स्किन। अब ये मुझे सब लोग बताएंगे कि जो भी हम लोग स्किन से रेस्पायर करते हैं तो उस रेस्पिरेशन को क्या कहते हैं, ठीक है। Now they have two nostrils present, ठीक है, इनके पास दो नॉस्ट्रिल भी प्रेजेंट होते हैं। नॉस्ट्रिल दिख रहे हैं क्या? यहाँ पे दिख सकते हैं, ये हा हा हा, ये देखो दिख गया। तो एक तो दिख रहा है नाक का छेद, दूसरा नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो they have nostrils, they have two nostrils, दिख गया आपको। और ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके में दो नॉस्ट्रिल होते हैं उन्हें हम कहते हैं डाईराइनस कंडीशन। क्या कहते हैं? डाईराइनस कंडीशन। अच्छा, एक चीज याद रखेंगे आप लोग कि इनके बॉडी में रिब्स नहीं होते। रिब्स क्या होती हैं by the way? Respiratory system अपन लोगों ने पढ़ रखा है ना, रिब्स ये होता है, ये ठीक, रिब्स इज दिस, ओके। तो रिब्स ये होता है। अब इनके बॉडी में कोई रिब्स मिब्स नहीं है। अगर किसी में रिब्स है amphibia में तो फिर वो स्टर्नम से अटैच नहीं होती ना। What is the sternum? क्या होता है स्टर्नम? ये अपन लोगों ने पढ़ रखा है ना इसके बारे में, स्टर्नम के बारे में। तो ये स्टर्नम होती है बीच वाली हड्डी, और ये होते हैं रिब्स, ठीक। तो वैसे तो इनके पास रिब्स नहीं है, पर अगर किसी फॉर्म में रिब्स है भी तो वो सारे रिब्स ऐसे ही फ्री घूमते हैं, वो स्टर्नम से, मतलब इट इज लाइक. अच्छा, इनके साथ ये मैजिकल बोर्ड के साथ प्रॉब्लम ये है कि अगर इनको ये इट इज देखो मैजिकल बोर्ड कुछ ज़्यादा ही मैजिक दिखा देता है, क्यों? कभी कभी ये देखो ये अटैच नहीं रहते स्टर्नम से, तो बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, ठीक है। तो इतने कैरेक्टर तो अभी आप इसका थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तो फिर मैं आगे इसके और बता। तो रिब्स जो हैं वो इनके में नहीं होती, और अगर होती हैं तो वो स्टर्नम से जुड़ी हुई नहीं रहेंगी, जिसकी वजह से इनकी बॉडी एक फ्लेक्सिबल रहती है, क्योंकि अगर रिब केज रहता है तो आपकी बॉडी शेप में रहती है और उतनी ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं रहती। दे हैव फ्लेक्सिबल बॉडी, इधर उधर कूद फांद सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने, आगे की स्लाइड में हम लोग चल रहे हैं, आ जाइए आ जाइए आ जाइए। सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में अब हम लोग बात करने वाले हैं। देखिए सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जानना बहुत ज़रूरी है। सर्कुलेटरी सिस्टम में कंपेयर करते हैं हम लोग। फिशेस में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? फिशेस में हम लोगों ने पढ़ा था आ, कौन सा, कितने चैम्बर हार्ट, ऑरिकल और वेंट्रिकल, दो चैम्बर हार्ट। अब आप थोड़े से और डेवलप हो गए हैं, ठीक, अब आप जो है तो पानी से बाहर आने लगे हैं, अब आप लैंड में रहने लगे हैं, तो आप थोड़े से क्या हो गए हैं, डेवलप्ड प्राणी हो गए हैं, ठीक है। तो अब इनका जो हार्ट है वो कैसा हो गया है बच्चों? हार्ट जो है वो अब थ्री चैम्बर्ड हो गया है। इनका हार्ट का डायग्राम इधर लगा हुआ है, वो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। देखो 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 देखो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो इनका जो हार्ट होता है वो तीन चैम्बर्ड हार्ट होता है। एक होता है इधर वाला ऑरिकल, एक होता है इधर वाला ऑरिकल, और ये होता है वेंट्रिकल। आई बात समझ में? तो इनके बॉडी में दो होते हैं auricle. Let me draw this, it is like that only, ठीक है। So they have two auricle, and one ventricle. Okay, तो इनके बॉडी में दो ऑरिकल होते हैं और एक वेंट्रिकल होता है। ओके, इनकी बॉडी में जो ब्लड होता है वो हमेशा मिक्स होता रहता है, प्योर और इम्प्योर ब्लड या ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दोनों हमेशा मिक्स होता रहता है। ठीक है, सो अभी तो हार्ट के बारे में बात करते हैं, सर्कुलेशन तो ठीक है जो है। सो हमें ये याद रखना है कि the heart has three chambered in the amphibians. Now इनकी जो आरबीसीज हैं वो बाई कॉन्वेक्स, ओवल और न्यूक्लिएटेड होती हैं, अपन लोगों की नहीं होती न्यूक्लिएटेड। ठीक है, पोर्टल सिस्टम प्रेजेंट है। पोर्टल सिस्टम मैंने अभी आपको बताया था कि रिनल पोर्टल सिस्टम प्रेजेंट होता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम में इसकी क्लास आपने लगानी है। ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम में हम लोगों ने ये चीजें पढ़ रखी हैं बच्चों, आई बात समझ में? एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ाया मैंने आपको। ओके, पोर्टल सिस्टम में भी कौन सा पोर्टल सिस्टम होता है इनके पास? Renal portal system. कौन सा portal system? Renal portal system इनके पास पाया जाता है। ये क्या होता है कि भैया ऐसा है कि प्यूरिफिकेशन जो है वो अपन लोग, अपन लोगों ने क्या पढ़ा था हिपैटिक पोर्टल सिस्टम में, क्या पढ़ा था, पढ़ाया था मैंने आपको कि डायरेक्टली आप हार्ट में जाने के बजाय पहले आप लिवर में जाइए और फिर ब्लड को हार्ट में भेजिए। यहाँ पर क्या है कि डायरेक्टली हार्ट में जाने के बजाय पहले ब्लड पूरा फिल्टर हो जाता है किडनी से, उसके बाद अच्छा खासा ब्लड जो है वो जाता है हार्ट में। तो आपने ब्लड को क्या किया बच्चों? बाईपास कर दिया। तो रिनल पोर्टल सिस्टम में बाईपास करने वाला ऑर्गन कौन है? किडनी, हिपैटिक में लिवर। आगे बढ़े, ओके, नाउ नर्वस सिस्टम में बात करते हैं। सबसे पहले खोपड़ी। खोपड़ी मत घुमाना इनकी क्योंकि बहुत फ्लेक्सिबल है। तो इनकी खोपड़ी जो होती है वो होती है कार्टिलेजिनस। कैसी खोपड़ी है बच्चा लोग? कार्टिलेजिनस। इनकी बॉडी में, खोपड़ी में जो है हड्डी नहीं है, कार्टिलेज की बनी हुई हड्डियां होती हैं। अच्छा, क्रेनियल नर्व्स, क्रेनियल नर्व्स होती हैं टेन पेयर। ठीक है, तो मैं बताऊं आपको कि आपको मेनली रेप्टाइल से ट्वेल्व पेयर नर्व्स मिलने लगेंगी। Okay, so they have ten pair cranial nerves, please always remember this. ठीक है, they have dicondylic skull. Cranial nerves क्या होती हैं पहले तो ये भी जान लें अगर किसी को नहीं पता है। नर्व्स, ठीक, देख लीजिए, nerves arises, arises from the, from the brain is called as cranial nerves. ठीक है, ओके। डाइकॉन्डाइलिक स्कल क्या होता है ये मैंने आपको अभी बताया था। ऑसिपिटल वन कॉन्डाइल फिशेस में अपन लोगों ने पढ़ा था। डाइकॉन्डाइलिक स्कल जो है ये क्या होता है, यहाँ पर जो, यहाँ पर जो बोन होती है, लुक एट दिस एरिया, यहाँ पर जो बोन होती है बच्चों इसको हम कहते हैं ऑसिपिटल बोन। कौन सी बोन? Occipital bone. अब अगर आपकी बोन में से ऐसा प्रोसेस निकला हो, इट इज लाइक दैट, ठीक है, अगर आपकी बोन में से ऐसा प्रोसेस निकला हो तो पहली वर्टिब्री के साथ वर्टिब्रल कॉलम में जाकर ऐसा वो बाइंड हो जाता है, जिसकी वजह से you can easily move your गर्दन, इट इज लाइक दैट. ठीक है, तो आप ऐसा मूव कर सकते हैं। तो इनकी body dicondylic skull, they have two process of the bones came out from the skull, then it will attach with the first vertebrae of the vertebral column. ठीक है, आगे बढ़े तो थोड़ा सर्कुलेशन देख लो इसका, नहीं तो फिर बोलोगे कि मैडम डायग्राम तो लगा था पर आपने बताया नहीं हम लोगों को। So this is the heart, this is the auricle, this is the right और left auricle, this is the right auricle, this is the right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल क्योंकि दोनों मिक्स होता है। यहाँ से ब्लड जो है वो लंग्स में गया, लंग्स के थ्रू फिर उसके बाद फिर वहाँ से हार्ट में आया, फिर हार्ट के थ्रू पूरी बॉडी में गया। पर कारण ये है दोनों ब्लड मिक्स होता रहता है, मेन प्रॉब्लम ये है। आगे बढ़े, वर्टिब्री, वर्टिब्री इनकी प्रोसिलस होती है, ठीक है, uh, where the centrum is concave from the anterior side and convex from the posterior side, it is like that, ठीक है, it is like that. तो इनकी वर्टिब्री कुछ इस तरीके की होती है जिसे हम प्रोसिलस वर्टिब्री कहते हैं, ठीक है। तो ये होती है procoelous vertebrae. There are so many types of amphicoelous, opisthocoelous और एसिलस, प्रोसिलस, बहुत सारे टाइप की वर्टिब्री होती हैं। वर्टिब्री क्या होती हैं? वर्टिब्री बोन्स होती हैं जो कि मिलकर वर्टिब्रल कॉलम बनाती हैं, ठीक। लेटरल लाइन सेंसरी सिस्टम जो है वो प्रेजेंट हो सकता है, पर जरूरी नहीं है कि हर amphibia में प्रेजेंट हो। मेरी बात समझना, लेटरल लाइन इनके बॉडी में बैलेंसिंग सिस्टम है, पर हर किसी में प्रेजेंट हो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ये चीज आपको याद रखनी है। लेटरल लाइन सिस्टम जो होता है ये कुछ लाइफ के किसी ना किसी स्टेज पे पाया जाएगा, मे बी एम्ब्रियोनिक स्टेज पर, हर किसी में पाया जाए, हर समय पाया जाए जरूरी नहीं है। एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए दे हैव पेयर्ड किडनीज, ठीक है, look at this, they have pair, where is the kidney? So this is the kidney one two, they have adrenal gland two, okay, तो so this is the adrenal gland, adrenal gland आप लोगों के पास भी होती है। They have ureter, they have urinary bladder, but ureter and urinary bladder open into the cloaca. और यहाँ पर आपको क्लोएका का डायग्राम भी दिखाई देगा कि देखिए यहाँ पे यूरिनरी ब्लैडर भी क्लोएका में खुल रहा है, यहाँ पर जो आपकी वासा डिफरेंशिया है वो भी यहीं पर खुल रही है, तो cloaca is the common opening, ठीक है। उसके बाद ये एनिमल हाइबरनेशन और एस्टिवेशन शो करते हैं। हाइबरनेशन और एस्टिवेशन का मतलब क्या होता है? हाइबरनेशन और एस्टिवेशन का मतलब ठंडी में सो रहे हो पानी के नीचे जाके तो हाइबरनेशन, और गर्मी में सो रहे हो तो एस्टिवेशन, ठीक है। कोई दिक्कत इसमें ना। आगे बात करते हैं हम लोग। हम्म, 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 हम्म। ओके, अच्छा मैं आपको एक और चीज बता दूं थोड़ा सा, ईयर के बारे में हम लोग बात करते हैं। कभी किसी मेंढक का ईयर देखा है क्या? देखो आओ दिखाती हूँ तुम्हें, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ईयर दिख रहा है क्या? कुछ ईयर जैसा आपको दिखाई दे रहा है क्या? ये टोड है, बहुत पॉइजनस स्किन होती है इसकी, बहुत ज्यादा जहर होता है इसके स्किन में, छूना नहीं, ऐसा ही दिखता है बिल्कुल चिकना, ओके, ब्राउन कलर का, कलरफुल भी हो सकते हैं। अमेज़न के जंगलों में तो बहुत सारे कलर टाइप के टोड होते हैं, okay. Now look at this area, okay, They don't have ear. कभी किसी ऐसे ईयर पिन्ना नहीं होता एम्फीबियंस में। ओके, एम्फीबियंस में ईयर पिन्ना नहीं होता। ईयर पिन्ना होता क्या है, पहली बात तो ये जाने। ईयर के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं क्योंकि लेटरल लाइन सेंसरी सिस्टम हम लोगों ने पढ़ लिया कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में पाया जाएगा। ओके, नाउ ईयर के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। ईयर जो होता है, लुक एट दिस एरिया, ठीक है, इनका जो ईयर होता है बच्चों, ये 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 दिख रहा है ना आपको ईयर, तो इनके में ईयर पिन्ना नहीं होता। We have external ear, internal ear, middle ear, but they don't have external ear. इनके बॉडी में एक्सटर्नल ईयर जैसी कोई चीज है नहीं, मतलब ईयर पिन्ना विन्ना कुछ नहीं है इनके पास। ओके, इनके पास नहीं होती। मिडिल ईयर जो है, ओके, मिडिल ईयर में वन ऑसिकल है, एक हड्डी है, इसको आप कॉलमेला कहते हैं, कॉल्यूमेला कहते हैं। इनके पास मिडिल ईयर को तो आप नहीं भी बोले को नहीं है तो भी ठीक है। ओके, एक्सटर्नल ईयर नहीं होता, ओनली वन ईयर हड्डी present into the middle ear, ठीक है। Now next thing, they eye के नाम पर क्या है इनके पास? आई के नाम पर है क्या इनके पास? ईयर के नाम पे, सॉरी, इनके पास ईयर के नाम पर है टिम्पेनम। क्या है इनके पास ईयर के नाम पर? टिम्पेनम। टिम्पेनम का मतलब होता है कान का पर्दा, ठीक है। टिम्पेनम का मतलब क्या होता है बच्चा लोग? कान का पर्दा। तो दे हैव कान का पर्दा इनटू द कान। इनके पास कान का पर्दा तो है भाई लोग, ये बात समझे कि इनके पास कान का पर्दा तो है, कोई टेंशन नहीं है, पर इनका जो कान का पर्दा है वही इनका ईयर है। तो इनके पास ऐसा कोई ईयर पिन्ना विन्ना जैसी कोई चीज नहीं है। They don't have external ear, they don't have well developed middle ear, but they have internal ear in the form of tympanic membrane, जो कि आ, इनको सुनने में मदद करती है, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम से मुझे याद आया कि मैंने आपको यहाँ पे बताया ही नहीं कि ये एक्सक्रीट क्या करते हैं। ध्यान से देखिए, बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। वैसे तो ये होते हैं यूरियोटेलिक, ठीक है, वैसे तो ये क्या है, यूरियाटेलिक। यूरियोटेलिक का मतलब ये क्या एक्सक्रीट कर सकते हैं, यूरिया। पर इनका जो लार्वा होता है बच्चों, ठीक है, वो कैसा होता है, अमोनोटेलिक। वो कैसा होता है, अमोनोटेलिक, ठीक है, क्योंकि रिप्रोडक्शन ये कहाँ पे करते हैं, पानी में, और पानी में जितना भी लोग रहता है वो सब अमोनिया निकाल सकता है। तो इनका जो लार्वा होता है वो अमोनोटेलिक होता है, जबकि नॉर्मल जो होते हैं वो यूरियोटेलिक होते हैं। स्किन इनकी बहुत ज़्यादा म्यूकस वाली होती है, ठीक है। रिप्रोडक्शन भी देखते हैं। रिप्रोडक्शन बहुत ज़्यादा, बहुत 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 इंटरेस्टिंग है। देखो ध्यान से समझो मेरी बात। अगर आप एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करने वाले हो, बिल्कुल ध्यान से समझना, अगर आप वो जीव हो जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हो तो you always need the water. मेरी बात समझे आप कि अगर आप एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करने वाले जानवर हो तो आपको हमेशा फर्टिलाइजेशन करने के लिए पानी चाहिए।
अब आप ये कह रहे हो कि ये तो amphibia है, ये चीज अभी मैंने पहले क्लियर की, तो आप रह तो घूम फिर तो सकते हो amphibia में, पर रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते आप, because you don't have penis like structure, you don't. अगर पेनिस होता then you can easily deliver the sperm into the female, कोई दिक्कत नहीं होती, बट कुछ है ही नहीं ना, तो नहीं है तो पानी में तो जाना ही पड़ेगा। Okay, so they depend on the water for their reproduction, please always remember this, ठीक है। They always depend on the water for their reproduction. Eggs के पास कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होती इनका, ठीक है, एग्स के पास कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं होती, जिसकी वजह से ये इवापोरेट हो सकते हैं, ठीक है। ये क्या हो सकते हैं भैया, ये इवापोरेट हो सकते हैं, मतलब एग का सूख सकता है, डिवीजन नहीं होगा, मल्टीप्लिकेशन नहीं होगा, ठीक है। सेक्सेस, इसमें आप फीमेल मेल मेंढक और फीमेल मेंढकी को पहचान सकते हैं, ठीक है। कॉपुलेटरी ऑर्गन वैसे तो कोई नहीं है, पर कभी कभी हो सकता है किसी किसी फॉर्म्स में, ठीक है, वैसे है नहीं, ठीक। फर्टिलाइजेशन ओवीपेरस होते हैं, ओके, अंडे देते हैं, और आपको पता है कि फीमेल एक बार में तीन तीन चार चार हजार अंडे निकाल देती है, ओके। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं, कुछ एनिमल इंटरनल भी करते हैं, पर मोस्टली 99% एक्सटर्नल। डेवलपमेंट इनका इनडायरेक्ट होता है। मेंढक की बात करें तो tadpole is the larval stage and axolotl is the larva of salamander, ठीक है। आ जाओ इधर, और रिप्रोडक्टिव के बारे में पढ़ते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो ध्यान समझना, जब इनको रिप्रोडक्शन दे आर जनरली इनका ब्रीडिंग सीजन कब आता है, बारिश में, they love to breed in the बारिश, ठीक। तो जब इनका जैसे ही इनका ब्रीडिंग सीजन आता है ना, पानी में चले जाते हैं, तो एक मेंढक दूसरे मेंढक के ऊपर चढ़ जाता है, ठीक, मेल मेंढक फीमेल मेंढकी के ऊपर चढ़ जाता है, पर वो इंसर्ट नहीं कर सकता अपने स्पर्म क्योंकि कॉपुलेटरी ऑर्गन नहीं है। तो ऐसे में स्टिमुलेशन के दौरान जो मेल मेंढक है वो अपने स्पर्म्स को पानी में रिलीज कर देता है और फीमेल मेंढकी जो रहती है वो एग को पानी में रिलीज कर देती है और दोनों फर्टिलाइज करते हैं। एक बार में तीन से चार हजार अंडे निकालते हैं, पर तीन से चार हजार अंडे जिंदा रह सकते हैं क्या? नहीं, कुछ थोड़े बहुत ही जिंदा रहते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे तो खाली जाते हैं ना। तो लार्वा बन गया, अब लार्वा जो है वो डेवलप होने लगेगा, मेटामॉर्फोसिस होगा, उसमें एडल्ट बनेगा, और जब एडल्ट बन जाएगा तो अपने लैंड में आ जाएगा। तो लार्वा जो है वो अमोनोटेलिक इसीलिए होता है क्योंकि उसका डेवलपमेंट पानी में हो रहा है। डन, ठीक है। अब रिप्रोडक्शन सिस्टम देख लो तुम लोग। सो ये है इनका testes, it is looking like a kidney but actually it is a testes. ये है इनका यूरिनरी ट्रैक, ये है इनकी किडनी और ये है इनका ब्लैडर, ये सब क्लोएका में खुल रहे हैं, ठीक है। और ये है इनका ओविडक्ट, ये है इनकी ओवरी, ये है इनकी ग्रे वाली किडनी, ये है इनका यूटेरस, ये है bladder and it is the opening of oviduct, ठीक, दैट्स इट। ये आपको नहीं याद रखना है, जो मैंने आपको बताया वो याद रखना है। नाउ <clears throat> देखो ध्यान से समझना मेरी बात को, नहीं तो फिर बोलोगे मैंने बताया नहीं, ओके।
ऑर्डर्स के बारे में नीट में बिल्कुल नहीं पूछा जाता। मैं बार बार कह रही हूँ, ऑर्डर्स के बारे में आपसे कभी कोई कुछ नहीं पूछेगा। पर मैं अभी आप लोगों ने एक पॉइंट पढ़ा था कि बहुत सारे ऐसे एम्फीबियंस होते हैं जिनके पास टेल नहीं होती। बहुत सारे ऐसे भी होते हैं जिनके पास टेल होती है। टेल की प्रेजेंस एब्सेंस के आधार पर इनको हम तीन ऑर्डर्स में डिवाइड करते हैं। कितने ऑर्डर पे भैया? तीन ऑर्डर पे डिवाइड करते हैं। सबसे पहले है जिम्नोफियोना और एपोडा, ठीक है, एपोडा। एपोडा मतलब कि बिना पैर वाले, ठीक है, without lung, without lungs, without lungs क्यों बोल रही हूँ, विदाउट लेग्स, सॉरी, कभी कभी ब्लंडर मिस्टेक्स हो जाती हैं, क्यों? तो इन एपोडा मतलब बिना पैर वाले, ठीक, इनके पास कोई पैर वैर नहीं होता। दिख रहा है क्या तुम्हें? इसका एक एग्जाम्पल जो आपने पढ़ना है वो है इक्थियोफिस। क्या है भैया साहब? इक्थियोफिस है इसका एग्जाम्पल। तो इनके पास कोई पैर मैर वैर जैसे कोई स्ट्रक्चर नहीं है, ओके। अच्छा, पैर नहीं है तो चलो ठीक है। आपको पता है बेचारा बेचारा लड़का हमारा देख भी नहीं सकता, बेचारा लड़का हमारा सुन भी नहीं सकता। तो बोले मैडम जीवन में आई ही क्यों है? इसलिए क्योंकि ये क्रिएचर है, ठीक है, इसको आप कहते हैं इक्थियोफिस, ओके। तो ये जो बेचारा लड़का है हमारा, इसके पास ना आई जो होती है वो दे आर ब्लाइंड वॉर्म्स। इनको आप क्या कहते हैं, और ध्यान से समझें, इनको हम कहते हैं ब्लाइंड वॉर्म्स। क्या कहते हैं? ब्लाइंड वॉर्म्स कहते हैं, ओके। ब्लाइंड वॉर्म्स मतलब ये देख नहीं सकते क्योंकि इनके आंख के ऊपर एक ओपैक मेम्ब्रेन हो जाती है, धुंधली मेम्ब्रेन हो जाती है, जिसकी वजह से इनको कुछ दिखाई नहीं देता। दे सुन नहीं सकते क्योंकि इनके पास कोई मिडिल ईयर नहीं है, ठीक है, they don't have middle ear, जैसे एक हड्डी बाकी सब में थी। इनके पास टिम्पैनम भी नहीं है, ठीक है, इनके पास टिम्पैनम भी नहीं है, ओके, तो इनके पास नो टिम्पैनम, तो बेचारे सुन नहीं सकते। हियरिंग का प्रॉब्लम इनके में नहीं है, okay, they don't have hearing, they don't have vision, okay, vision भी नहीं है इनके पास, they are blind worms, okay. अच्छा, और बताऊं मैं, इनके पास टेल भी नहीं होती, बस जीवन है, बाकी तो कुछ नहीं है इनके पास, ठीक है, टेल भी नहीं होती, ओके। अच्छा, अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले, इधर आना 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 आना, भूल ना जाना, साथ निभाना साथिया, तो अभी आप लोगों ने क्या पढ़ा था कि ये दोनों प्रकार का फर्टिलाइजेशन शो करते हैं। मैक्सिमम जो लोग हैं वो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं, पर ये जो अभी अपन लोग पढ़ रहे हैं ना, कहाँ गया यार, ओके ओके ओके, हाँ आ, ये ये इंटरनल फर्टिलाइजेशन शो करता है, प्लीज ऑलवेज रिमेंबर दिस। तो अगर मैंने आपको ये बताया है कि ये दोनों प्रकार का फर्टिलाइजेशन शो करते हैं, तो ये जो शो करते हैं वो होता है इंटरनल फर्टिलाइजेशन। इसलिए हर जो क्लास फाइलम कुछ भी पढ़ते हैं तो उसका जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पहले पढ़ा दिया जाता है। तो Ichthyophis is the only example जो आपको क्लास एपोडा में पढ़ना है, ऑर्डर एपोडा में पढ़ना है, ठीक है। तीन ऑर्डर आपको पढ़ने हैं, आपको ये बताऊंगी किसमें टेल होती है किसमें नहीं होती, और भी मैंने आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स में बताए, ठीक है। अच्छा, एक और बता दूं कि ये बरोइंग होते हैं, ठीक है। पानी लैंड में भी बरो रह सकते हैं, पर जनरली पानी के नीचे बरो बना के रहते हैं, ठीक। तो ये बरोइंग एनिमल है, बरो बना के रहते हैं, देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, चल नहीं सकते, सर्वगुण संपन्न है, ठीक है। और ये इंटरनल फर्टिलाइजेशन शो करते हैं। कोई दिक्कत परेशानी? अच्छा, कभी आपसे कभी आपसे रेप्टाइल्स, बहुत सारे ऐसे देखो, देखने में तो ये लग रहा है कि इट इज़ अ रेप्टाइल, ठीक है, और देखने में लिम्बलेस है तो लोग इसको टेट्रापोडा मानेंगे नहीं, but actually it is a tetrapod. और amphibia और रेप्टिलिया का बेसिक फर्क ये है कि amphibia की जो स्किन रहती है वो लसलसी और चिपचिपी रहती है, जबकि रेप्टिलिया की स्किन जो होती है वो ड्राइड और जो है तो हॉर्नी टाइप की होती है, ठीक है। ये समझे आप पहला ऑर्डर, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। नाउ नेक्स्ट थिंग, ये ले लिए, स्क्रीनशॉट ले लो भैया, नहीं तो फिर मुझे ही बोलोगे हटती नहीं है आप सामने से। नेक्स्ट इज कॉर्डेटा, यूरोडेला, ठीक। कॉडल नाम से यूरो, यूरो कॉर्डेटा पढ़ा था ना आपने, यूरो कॉर्डेटा पढ़ा था आप लोगों ने, पढ़ाया था मैंने आपको। यूरो कॉर्डेटा में तुमने क्या पढ़ा था मेरे लाल, बोलो ना, क्या पढ़ा था तुम लोगों ने? हम लोगों ने पढ़ा था कि जिसकी पूंछ होती है उसे हम यूरो, यूरो पढ़ा था। यूरो का मतलब पूंछ, कॉर्डेटा छोड़ो अभी तो उसमें तो नोटोकॉर्ड आ गई, ठीक है। कॉर्डेटा मतलब और यूरोडाइला मतलब जिसके पास पूंछ होती है। देखो इसका एक एग्जाम्पल अपने को याद रखना है, वो है सेलामेंडर। सेलामेंडर बहुत सारे टाइप के होते हैं, बहुत सारे टाइप के सेलामेंडर होते हैं, पानी में रहने वाले, वो जो है तो लैंड में रहने वाले, बहुत सारे सेलामेंडर होते हैं। Okay, look at this, isn't it so beautiful? Salamander और लिजार्ड में ना एक ही अंतर है कि सेलामेंडर चिकनी चमेली होती है, जबकि लिजार्ड जो होती है वो सूखी चमेली होती है, ठीक। सो एग्जाम्पल इज सेलामेंडर। पर इसके कुछ कैरेक्टर्स के बारे में बात कर लें कि हम लोग थोड़े से लिटिल लिटिल कुंचम कुंचम बात करेंगे। यूरोडेला स्केल्स तो वैसे ही नहीं होते, पर इक्थियोफिस का मैंने आपको बताया था कि इनके बॉडी में इंटरनल स्केल्स होते हैं, ठीक। इनके में भी, इनके में भी मिडिल ईयर, ठीक है, मिडिल ईयर जो थी आपके पास, एक ईयर ऑसिकल थी ना अपने पास कॉलमिला, ठीक है, तो इनके पास भी मिडिल ईयर और टिम्पैनम ठीक है, दोनों नहीं होते। तो अगर आपकी सैलामेंडर को बोलोगे ओ हसीना कहाँ चली, तो वो नहीं सुनेगी, बाढ़ में जाओ, जिसको जो करना करता रहो, क्योंकि सुनाई नहीं देता इनको, ठीक है। नाउ नेक्स्ट देखते हैं यूरोडेला में फर्टिलाइजेशन। अभी आप बोल रहे थे ना कि फर्टिलाइजेशन जो है किसका इंटरनल होता है, तो भैया पहले वाले ग्रुप का भी इंटरनल होता है और इनका भी इंटरनल होता है। फर्टिलाइजेशन कैसा है इनका? इंटरनल है। अच्छा, एक और चीज मुझे बतानी थी, ये जो वर्ड आप देख रहे हो ना, ये वाला, ये लुक एट दिस वर्ड, थोड़ा मैं और ज़्यादा हाईलाइट कर दूं तो कि आपको और ज़्यादा समझ में आए। Look at this, it is called as neoteny. Neoteny समझते हो क्या होता है? कोई बात नहीं, मैं हूं ना। कभी कभी ऐसा होता है कि लार्वा, ठीक है, लार्वा जो है उसमें सेक्सुअल मैच्योरिटी आ जाती है अब बिना मेटामॉर्फोसिस किए ही। मेरी बात समझ रहे हो? कभी कभी ऐसा होता है कि जो लार्वा होता है उसमें सेक्सुअल मैच्योरिटी आ जाती है बिना कोई काम किए। समझ में आई बात? जैसे कि कोई बच्चा एकदम जवान आदमी जैसा दिखने लगे, तो it is called as neoteny. कि जब आपका लार्वा बहुत बड़ा दिखने लगे, मतलब लार्वा में वो सारे स्ट्रक्चर दिखाई देने लगे जो एडल्ट में होते हैं, भले साइज छोटा हो बट चार पैर हो, पूंछ हो, सब हो। समझ में आई बात? सब कुछ दिखाई देने लगे आपको, तो वो बिल्कुल एडल्ट जैसे दिखाई देने लगे, पर एक्चुअली वो एडल्ट नहीं है, ठीक है। मतलब लार्वा में इतनी मेच्योरिटी हो जाए कि वो एडल्ट दिखने लगे, पर वो है लार्वा ही। It is called as neoteny. क्या कहलाते हैं प्यारे बच्चों? It is called as neoteny, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे इसका एग्जाम्पल सेलामेंडर। सेलामेंडर होता है वीवीपेरस, क्योंकि अभी आपने पढ़ा था ना ओवीपेरस होते हैं और वीवीपेरस होते हैं, तो ये होते हैं वीवीपेरस। इनका लार, ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट शो करते हैं और इनके लार्वा का नाम है एक्सोलॉटल, ठीक है। सबसे बड़ा गेस्टेशन पीरियड, गेस्टेशन पीरियड क्या होता है? गर्भावस्था। ह्यूमन बीइंग का गर्भावस्था कितना है? नौ महीने। इनका जो है ना सबसे भयंकर, सबसे लंबा जो है तो गेस्टेशन पीरियड होता है पूरे Animal Kingdom में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये। लेट इट बी। चलो, तो इनका गेस्टेशन पीरियड कितना है? थर्टी सिक्स मंथ्स है बच्चों। गर्भावस्था छत्तीस महीनों तक सेलामेंडर जो है प्रेग्नेंट रहती है, समझे? जीवन इतना नहीं होगा जितने दिन तो ये प्रेग्नेंट रहती है। ओके, नाउ एम्फीन्यूमा, ये देखो, इट इज सो अगली, ठीक है। एम्फीन्यूमा बहुत, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। इसे हम कॉन्गो ईल कहते हैं, ईल लाइक बॉडी, ऐसे चिकनी चिकनी लंबी लंबी बॉडी। सबसे बड़ी आरबीसी पूरे Animal Kingdom में इन्हीं के पास होती है। आगे बढ़े, कोई दिक्कत? चलो नाउ एन्यूरा, ठीक है, सेलेंटिया इसे हम कहते हैं एन्यूरा। इनके पास ना पूंछ नहीं होती, ठीक है, इनके पास पूंछ नहीं होती भैया साहब, एक चीज याद रखना तुम, ठीक है। पर इनके पास पूंछ नहीं होती तो क्या हुआ, इनके पास सब कुछ होता है बाकी। They have ear, they have eyes, so they can see and they can hear too, ठीक है। तो मिडिल ईयर भी होता है इनके पास, मिडिल ईयर में एक ऑसिकल होता है, और नॉट सो डेवलप्ड पर होता तो है, और एक्सटर्नल ईयर तो है ही नहीं, ठीक है। और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन होती है जो कि कान के पर्दे के जैसा बिहेव करती है, तो सुन सकते हैं ये, ठीक है, ओके, समझे आप, कोई दिक्कत परेशानी। अब इनके पास ना, जैसे अगर आप किसी मेंढक का पैर देखेंगे, मैं आपको आगे लेके चलती हूँ, अगर आपको पैर दिख रहा होगा तो आप देख सकते हैं, हा हा हा। तो इनके जो पैर रहते हैं ना, it is like a web, ठीक, it is like a web. तो वो जो एन्यूरा वाले रहते हैं जिसमें पूंछ नहीं रहती, तो वो पानी में आसानी से तैर सकते हैं, समझ में आई बात। तो they have webbed पैर, जिससे ये आसानी से पानी में तैर सकते हैं। Look at this, don't you think so it is too ugly, it is like आ बहन मैं तुझे मारूं, ठीक है। तो इट इज, इनका मुंह देखिए ऑलवेज सैड, पर ये सैड नहीं है, ये सैड तुम्हें कर देंगे क्योंकि ये है बुफो। क्या है? बुफो, ठीक है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आगे पढ़े। सेलामेंडर वाला हो गया क्लास ऑर्डर। हाँ, तो इनके पास पूंछ नहीं होती, ये एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन शो करते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं, वेब्ड वाले पैर होते हैं तैरने के लिए। एग्जाम्पल देखते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको एग्जाम्पल, इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल क्या है इसका, टोड। टोड क्या होता है? They have very poisonous poisonous gland into their skin, ठीक है। It is a modification of parotid gland. Parotid एक सलाइवरी ग्लैंड होती है, ठीक है। तो ये मॉडिफिकेशन हो जाता है पॉइजन ग्लैंड में। बूफो जो होते हैं ना, उनके पैर छोटे होते हैं, मोटे होते हैं, सैडी फेस होता है इनका, और बहुत ज़्यादा उचकते नहीं है, ठीक है ना। कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि amphibia का जो ओरिजिन हुआ है ना, वो बॉलीवुड से हुआ है, ठीक है। अभी जो अगले दो एग्जाम्पल बताने वाली हूँ ना, वो ऐसा लगता है कि बॉलीवुड से आया है। जैसे कि हाइला, कौन सा गाना सुना आपने, हाइला हाइला हुआ हुआ, ठीक। तो अगली बार जब इसके, मुझे लगता है कि इसका नाम या जो कोई मिल गया मूवी है वो इसी के नाम पे रखी गई होगी, क्यों? हाइला हाइला हुआ हुआ, हाइला हुआ तूने छुआ। छू नहीं पाओगे इसको क्योंकि इसको ट्री फ्रॉग कहते हैं, और ये ऐसी छलांग लगाता है, बस जाके गाना हाइला हाइला हुआ हुआ और कूदते रहेंगे, अपना कोई टेंशन नहीं, ठीक है। दूसरा दूसरा कैसे इसको याद करेंगे, ये बहुत ही कॉमन फ्रॉग है जो हमको घर पे मिलते हैं, तो इसके लिए राणा जी माफ करना, गलती हमसे हो गई, हमारे घर पे निकल आए आप। तो आप इस तरीके से इनका एग्जाम्पल याद कर सकते हैं। तो राणा जी माफ करना, क्योंकि Rana tigrina is the common frog, ठीक है, जो कि आपके घर पे मिलता है, और ये देखो ऐसा ही फ्रॉग रहता है वो, ठीक है। तो इसे आप Indian bull frog, mental mechanical bone is found in tip of the lower jaw, let it be, ये नॉर्मल फ्रॉग होता है, ठीक है। तो राणा जी माफ करना, ये रोज घर पे निकलता है, ठीक है। तो अगली बार इससे याद रखना कि इसमें, इस ऑर्डर में आपको ये तीन एग्जाम्पल पढ़ना है, बुफो बुफो, उसके बाद आपका जो है तो हाइला हाइला, और नेक्स्ट is the Rana जी माफ करना। सो, अब आपने मेरे ख्याल से पूरा amphibia खत्म कर लिया, ठीक है। So this is all about the class amphibia, ठीक है। ये हो गया आपका, कोई टेंशन परेशानी तो नहीं इसमें। तो आज हम लोगों ने class Amphibia के बारे में बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ लिया है। I hope you learn and enjoyed the video. सब कुछ।